आज हम लड्डू को पाल के लिए पगड़ी बनाएंगे उसके लिए हमने यह पेश्टिंग बुक्रम और साटन का कपड़ा लिया है अब इसे प्रेस करके उसको चिपका देंगे यह हमने प्रेस करके चिपका लिया है इसकी लंबाई हमने छे इंच रखी है अब इसकी चोड़ाई सवा इंच लगो इसको कटिंग कर लेंगे अब इसमें जो एक्षर कपड़ा बचे है उसको चिपका देंगे इसमें अब इसमें गोल निशान लगा लेंगे आगे कटिंग करने के लिए तोड़ा सब गोलाई में निशान लगा के इसको अब यहां से हम इसे थोड़ा सब कट कर देंगे कट करने के बाद इसको आपस में चिपका देंगे अब इसको रख करके इसी की साइज का गुलाई में पेस्टिंग उक्रम और कपड़ा काट करके चिपका लेंगे अब यह हमने चिपका लिया अब इसके ऊपर इसको चिपका देंगे फैविक लो लगा करें हमने एक नेट काट लिया है इसकी लंबाय तो छे इंच है और यह मैंने पांच इंच रख लिया है यह आपको जितने आपको प्लेश ज्यादा डालनी हो तो यह ज्यादा भी रख सकते हो अब इस तरह से हम इसमें प्लेश डाल लेंगे इस डाल के सुई धागे से इसरे सिसमें टांका लगा लेंगे इस नेट को यहाँ पर हम चिपका देंगे इस तरह चिपकाने के बाद पहले फिर नीचे साइड साइड में पहले पूरा गुलाई में चिपका लेंगे इसको अवरे हमने इस पर नेट चिपका दिया है इस तरह से यहां पर लागाए अब हैं इसा यहां पे रहा ग्हां कर दिया है अब से इस पर करके यहां में गरा दे और यह इधर का यह उपर का यह सिलाक है यहां पर इस तरह से ऐसे चिपका देंगे तो रेको अब ऐसे ही हमने यह छे इंच लंबा और डेड़ इंच ओड़ा कपड़े पर पेस्टिंग गुकरम पर कपड़ा और नेट चिपका लिया है अब इसको इस तरह से फोल्ड करेंगे पूरे को आप आप इंचे ऐसे मोड़ते जाएंगे ऐसे प्रेश्ट पूरे में इस तरह से प्रेश्ट डालेंगे इस तरह से पूरे को अच्छे से यहां से टांक लेंगे इस तरह से टांकने से हम जब इसको चिपकाएंगे तो यह फूलेगा नहीं हमने यह कलंगी तयार कर लिए अब इसको हमें आप इस तरह से चिपकाएंगे ऐसे इस तरह से इसको आप इसमें भी लगा सकते हो लेकिन मैं इसको यहां पर साइड में लगा रही हूं अब इसमें इसको हम डेकोरेट करेंगे यहां पर हमने कलंगी लगा दिये हमारी हमारे लड्डू को बल की यह पगड़ी बन करके तयार हो गई है जो देखने में कितना प्यारा लग रहा है अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें थेंक यू